kharkhoda क्षेत्र में लगातार बड़ी हलचल चली हुई है। 5800 एकड़ जमीन का क्या होगा, किस प्रकार सरकार 5800 एकड़ जमीन 11 गांव की ले पाएगी, तो इस प्रकार की जो अपडेट आज पहली बार हम आप लोगों को देने वाले हैं। अगर आपको भी समझना है कि 5800 एकड़ जमीन सरकार किस प्रकार किसानों से लेने वाली है, तो आज इस पूरी वीडियो को जरूर देखें। आपको समझ में आएगा कि हरियाणा की एचएसआईडीसी इकाई के सहयोग से हरियाणा सरकार किस प्रकार इन 11 गांवों की 5800 एकड़ जमीन एक्वायर या लैंड पूलिंग स्कीम के तहत अधिग्रहण करने वाली है। नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर। आज कुछ एनिमेशन में बहुत बड़ा बदलाव आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि आज हम बैकग्राउंड के ऊपर नहीं, एक रियलिटी बेस्ड प्लेटफॉर्म पर वीडियो बनाने का कार्य कर रहे हैं। विषय विषय सबसे गंभीर है kharkhoda का जिक्र आज की वीडियो के माध्यम से हम करने वाले हैं। kharkhoda आपने अनेकों बार सुना होगा, कभी ना कभी देखा होगा, कोई व्यक्ति बोल रहा है कि यहाँ प्लॉट खरीद लो, कोई बोल रहा है ज़मीन खरीद लो, कोई kharkhoda से 12 किलोमीटर दूर ज़मीन खरीद रहा है कि kharkhoda से उसको फ़ायदा होगा। इसी प्रकार की लगातार हलचलें चली हुई हैं और एक लंबे समय से kharkhoda अपनी एक नई पहचान बनाने में काम, कामयाब हो पाया है। लेकिन पिछले दिनों kharkhoda को लेकर फिर से चर्चाएं चली हुई हैं। चर्चाएं काफ़ी गर्मा गर्मी के माहौल में है, क्योंकि kharkhoda क्षेत्र में सरकार द्वारा 11 गांव की 5800 एकड़ जमीन सरकार को चाहिए थी। सरकार ने उस जमीन के लिए 2022 की हरियाणा लैंड पूलिंग स्कीम के तहत आवेदन मांगने का भी काम किया, क्योंकि सरकार सोचती थी कि 11 गांव के किसान काफ़ी जल्द रजिस्ट्रेशन कर देंगे और सरकार को नई आईएमटी विस्तार की 5800 एकड़ जमीन आसानी से मिल जाएगी। लेकिन क्या होता है, सबसे पहले समझिए कि kharkhoda ने क्या क्षेत्र में ये 11 गांव आई आईएमटी के बैक साइड के ही क्यों चुने गए, इनके पीछे क्या कारण था। kharkhoda आईएमटी के फेज टू का विस्तार गांव जटोला, गांव थाना कला, थाना खुर्द के साइड में होना था, जिसके लिए प्रस्तावित 2041 kharkhoda मास्टर प्लान भी साफ तौर पर कह रहा है कि आईएमटी फेज टू वहां बढ़ना था। लेकिन सरकार ने क्या किया, सरकार ने देखा कि यहाँ पर ज़मीन के रेट आसमान छू रहे हैं। गांव जटोला में एक दो जगह तो ऐसी है जहां पर 9 से 10 करोड़ प्रति एकड़ का रेट भी पहुंच गया है। तो सरकार ने सोचा कि ज़मीन यहाँ पर अगर हम अधिग्रहण करेंगे तो उस ज़मीन का रेट भी कई गुना होगा, ज़मीन अधिग्रहण की प्रक्रिया ही महंगी होगी, तो हम फैक्ट्री कंपनी जो ज़मीन जिनको अलॉट करेंगे, जिनको ज़मीन बेचेंगे, उनको किस रेट में बेचेंगे। अगर 10 करोड़ की हम लेते हैं या 10 से कम ही मान लीजिए, हम 7 या 8 करोड़ की भी लेते हैं, तो क्या हम बगैर मुनाफे के उन्हें नुकसान में बेचेंगे? तो सरकार और H S I I D C के अधिकारियों ने एक लंबी बैठक की जो लगभग 15 से 20 दिन चली, जिसमें बहादुरगढ़ के पटवारी, kharkhoda के पटवारी शामिल रहे। क्योंकि पहले kharkhoda के पटवारी थे, बाद में बहादुरगढ़ के एरिया के गांव शामिल हुए, तो वहां के रकबे के पटवारियों को भी इसमें शामिल किया गया। पटवारियों के आपस में भी चर्चा हुई, बैठक हुई। उस बैठक में निष्कर्ष वहां के पटवारियों ने वहां की जमीन का, अ, जो नक्शा होता है, रोड मैप होता है, वो तैयार करने का काम किया, इधर kharkhoda में तैयार करने का काम किया। और रिजल्ट क्या सामने आता है? ये रिजल्ट सामने आता है कि हमें 11 गांव की 5800 एकड़ जमीन चाहिए, जिनमें गांव लडरावन, गांव बरोना, गांव किडोली, गांव प्रहलादपुर, गांव पाई, गांव सोहटी, गांव जसोर खेड़ी, गांव कुलासी, गांव नीलोठी, गांव कानौंदा, गांव खेड़ी जसोर और गांव सोहटी का रकबा शामिल किया गया। यानी कि 11 गांव कुल इस सीरीज में शामिल किए गए। इनमें से गांव लडरावण की सबसे ज़्यादा ज़मीन, मतलब बड़े गांव जिनकी ज़्यादा ज़मीन ली जाएगी kharkhoda क्षेत्र में लडरावण की सबसे ज़्यादा ज़मीन, और वहीं बहादुरगढ़ के क्षेत्र में गांव कुलासी की सबसे ज़्यादा ज़मीन लेने की का जो प्लान था वो सरकार ने तैयार कर दिया। सरकार ने इसे तैयार किया 2022 की लैंड पूलिंग स्कीम के तहत। यानी कि सरकार ने एक पोर्टल लॉन्च कर रखा है जो H S I I D C का ई भूमि पोर्टल जिसे हम बोल सकते हैं। यानी कि आप H S I I D C की वेबसाइट के ऊपर जाएंगे तो आपको वहां पर ऑप्शन होगा ई भूमि पोर्टल हरियाणा। आप जैसे ही उस ई भूमि पोर्टल को खोलेंगे वहां पर आपको डिटेल्स मिल जाती हैं। ई भूमि पोर्टल पर यह लॉन्च कर दिया। लॉन्च कब किया? लॉन्च की तारीख थी 19 तारीख, मतलब डेड लास्ट तारीख भी इसे बोल सकते हैं, 19/1/2024 तक ये रजिस्ट्रेशन करना था जब डेट निकाली उससे। 19/1/2024 तक सरकार ने रजिस्ट्रेशन का वेट किया। वहां पर जैसे ही आप लॉगिन करने का ऑप्शन खोलते हैं वहां पर आपके सामने दो ऑप्शन आ जाते हैं। हम जमीन बेचना चाहते हैं, लैंड पूलिंग स्कीम में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। लैंड पूलिंग स्कीम इन्वेस्ट मतलब 2022 के हरियाणा सरकार की लैंड पूलिंग स्कीम, और जमीन बेचना चाहते हैं तो सरल सा, अ, भाव है आपका कि आप जमीन बेचना चाहते हैं। दोनों ऑप्शन आपके समक्ष खुल गए। उसके बाद काफ़ी लोगों ने क्या करा, ऑप्शंस तक गए, अपनी आईडी क्रिएट की और रजिस्ट्रेशन नहीं किया। ऐसा कई बार हो चुका है, यानी कि ऐसा कम से कम भी बात करें तो 50 से 60 बार ऐसा हो चुका है कि इन 11 गांवों के किसानों ने पोर्टल पर खो-, पोर्टल तो खोला, पोर्टल खोल कर रजिस्ट्रेशन भी अपना मोबाइल नंबर के साथ आधार नंबर होता है उसको भी अटैच करने का काम कर दिया। उसके बाद जब ऑप्शन आया कि अब मैं ज़मीन बेचना चाहता हूँ या लैंड पूलिंग स्कीम में इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, वहाँ से किसान बैक मार गए, यानी कि वापस आ गए, उन्होंने आगे रजिस्ट्रेशन ही नहीं किया। ऐसा कई बार हो चुका है। इनमें सबसे ज़्यादा किसान, मैं बताना नहीं चाहता कौन से गाँव के, लेकिन कई गाँव के किसानों ने ऐसा किया। ऐसा होने के बाद बैक मार गए, छोड़ गए, मतलब पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन तो कर दिया, मतलब क्या रजिस्ट्रेशन किया, आधार नंबर अटैच कर दिया, मोबाइल नंबर अटैच कर दिया, जो ऑप्शन आता है स्टार्टिंग में ही।
कि आपका नंबर दें, वो आधार नंबर दें, फैमिली आईडी नंबर दें, इस प्रकार की जो दो तीन डिटेल होती है ना शुरुआत की, वो उन्होंने शेयर कर दी। लेकिन उसके बाद जब आपके समक्ष ऑप्शन आया कि बेचना चाहते हैं या खरीदना चाहते हैं, तो किसान बैक मार गए। ऐसा kharkhoda के क्षेत्र में देखा गया। अब आप सोचते होंगे कि डेट भी जा चुकी है, कब क्या होगा, होगा नहीं होगा, उसी की हम बात करने वाले हैं। तो जब ये काम हुआ, रजिस्ट्रेशन का अनुमान जो लगाया जा रहा है, क्योंकि अधिकारी क्लियरली कोई जवाब नहीं दे रहा, अनुमान लगाया जा रहा है कि रजिस्ट्रेशन की संख्या 15% से भी कम है, यानी कि 100 किसानों में से 15 से भी कम किसानों ने रजिस्ट्रेशन किया है। समझ लीजिए, उन किसानों में कुछ ऐसे किसान हैं जो जमीन बेचने चाहते हैं और कुछ किसान ऐसे हैं जो लैंड पूलिंग में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। जिनकी भी परसेंटेज की हम बात करें तो जमीन बेचने वालों की संख्या लैंड पूलिंग स्कीम में रजिस्ट्रेशन करने वालों से कई गुना अधिक है। तो अब वे कौन किसान हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया? वे किसान वो हैं जो यहाँ पर नहीं रहते, जिन्होंने ज़मीन वैसे भी बेचने, बेचना चाहते थे, तो उनके लिए स्कीम थोड़ा फ़ायदेमंद रह सकती है, इसलिए उन्होंने रजिस्ट्रेशन कर दिया। तो लगातार ये अटकलें चलती रही। अब जब आज की तारीख की हम बात करें तो लगभग 9 फरवरी 2024 आज की डेट है। आज की डेट के अनुसार क्या होना चाहिए, पोर्टल पर काम होना चाहिए नहीं होना चाहिए? आप, आपके नज़रिए दायरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएँ कि क्या चल रहा होगा। हम बताते हैं क्या चल रहा है। अब सरकार के पास दो ऑप्शन है। पहले किसानों के समझ लिए, किसान पहले तो कंफ्यूज हैं, लैंड पूलिंग स्कीम से क्यों डर रहे हैं। लैंड पूलिंग स्कीम से इसलिए डर रहे हैं क्योंकि दिल्ली के किसान जो इस एरिया से सटे हैं, मतलब दिल्ली के जो गांव हैं वो इस एरिया से अटैच में हैं, और दिल्ली सरकार की लैंड पूलिंग स्कीम में दिल्ली के जिन किसानों ने आवेदन किया है उनकी काफ़ी रिश्तेदारियां भी हैं इस साइड में। वे बता रहे हैं कि हमें नुकसान हुआ है लैंड पूलिंग स्कीम में ज़मीन देने से, इसलिए kharkhoda क्षेत्र में लैंड पूलिंग स्कीम में ज़्यादातर किसान इन्वेस्ट करने से पीछे हट रहे हैं। जो ज़मीन बेचना चाहते हैं उनका पहले से टारगेट था कि आज नहीं तो एक साल बाद उन्हें ज़मीन बेचनी है, उन लोगों ने बेचने के लिए आवेदन किए हैं। अब सरकार क्या करने वाली है, अब आ, आज की 9 फरवरी 2024 को आप ये वीडियो देख रहे हैं और इसकी अपलोडिंग और बढ़ने की तारीख भी 9 फरवरी 2024 ही है। तो किसान क्या करेंगे? किसान न्यूट्रल हैं, किसान, कुछ किसान ज़मीन नहीं बेचना चाहते, कुछ किसान लैंड पूलिंग स्कीम में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, कुछ किसान ना बेचना चाहते हैं ना लैंड पूलिंग स्कीम में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कुछ किसान हैं जो समय का इंतजार कर रहे हैं कि आने वाले समय में गुड़गांव के तर्ज पर जब kharkhoda विकसित हो जाएगा तो इस एरिया में उन्हें फायदा होगा, वे ज़मीन क्यों बेचें। तो तीन ऑप्शन आते हैं। अब सरकार के पास क्या ऑप्शन है? सरकार कहीं और ज़मीन नहीं खरीद सकती क्योंकि आसपास के जितने भी गांव में है वो सबसे सस्ती ज़मीन इन्हीं गांव में सरकार ने तलाशी है कि यहीं पर आईएमटी से लगता एरिया है, दिल्ली सीमा से सटा एरिया है, यहीं पर आईएमटी फेज टू विकसित हो सकता है, यहीं पर बड़े-बड़े उद्योगपति इन्वेस्ट कर सकते हैं, मारुति बड़ी-बड़ी कंपनियों को खींचने का कार्य कर सकती है।
इसीलिए सरकार यहीं तक रहना चाहती है। अगर जटोला पर उस साइड में, यानी कि जटोला, थाना कला, थाना खुर्द साइड साइड में सरकार ज़मीन के लिए आवेदन निकालेगी तो कोई भी किसान, यहाँ तो पंद्रह परसेंट रह गए, वहाँ पर किसानों की संख्या तीन से चार परसेंट पर ही सीमित रह जाएगी, यानी कि इससे ज़्यादा किसान वहाँ पर आवेदन नहीं करेंगे। तो ये जो सिस्टम चला हुआ है ना, ये सरकार को काफ़ी चिंताजनक भाव में डाले हुए है। अब सरकार दो चीज़ों का इंतज़ार कर रही है। एक तो वर्तमान की हरियाणा की बीजेपी सरकार, गठबंधन सरकार, यानी कि इंतज़ार करी कि चुनाव आ जाएँ, चुनाव के बाद ही कुछ ऐसी घोषणा करें जिससे लोग खुश हो जाएँ। सरकार किसानों को नाराज़ नहीं करना चाहती, क्योंकि नाराज़ अगर एक बार किसानों को कर दिया, कम भाव में उनकी ज़मीन लेने की कोशिश की, तो कि आने वाले चुनाव में किसान उन्हें नुकसान भी पहुँचा सकते हैं, क्योंकि एक बड़ा रकबा kharkhoda के ग्यारह गाँवों का है। अब सरकार के पास दो ऑप्शन बचते हैं। सरकार जल्द ही अपने आला अधिकारियों को गाँव के रकबे में भेजने का काम करने वाली है, यानी कि सरकार के जो अधिकारी हैं वो इन 11 गाँवों में जाएँगे, लोगों को समझाने का काम करेंगे कि आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। सरकार की ओर से रजिस्ट्रेशन करने के लिए अधिकारियों की नियुक्ति भी की जाने वाली है, यानी कि सरकार उन अधिकारियों को नियुक्त करेगी जो रजिस्ट्रेशन करें गाँव की चौपाल, गाँव के सामुदायिक भवन में बैठ करके, और किसानों से बोले कि अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर आओ, हम आपकी ज़मीन का फ्री में रजिस्ट्रेशन कर देते हैं। आप किस स्कीम में रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं, यानी कि बेचना चाहते हैं, लैंड पूलिंग में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो इस प्रकार सरकार किसानों से आवेदन मांगने का काम काफ़ी जल्द आपको ग्राउंड स्तर पर देखने के लिए मिल सकता है। दूसरा ऑप्शन क्या रहता है, सरकार किसानों को समझाएगी या किसानों को डायरेक्ट रूप से बोलेगी कि लैंड पूलिंग स्कीम को छोड़िए, आप सीधे तौर पर मुआवजे की बात करिए। यानी कि जैसे आपने देखा होगा, जैसे वर्तमान के बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट को लेकर चला हुआ है कि ग्रामीण क्षेत्र में चार गुना, यानी कि कलेक्टरेट का चार गुना मुआवजा, और शहरी क्षेत्र में कलेक्टरेट का दो गुना तक मुआवजा बढ़ाने का कार्य किया जाने वाला है। ग्रामीण क्षेत्र के अगर कलेक्टरेट की बात करें तो कई गाँव में यहाँ आसपास में सत्तर लाख रुपए कलेक्टरेट है। अगर सत्तर लाख के हिसाब से हम निकालें चार गुना तो दो करोड़ अस्सी लाख रुपए प्रति एकड़ जमीन का मुआवजा यहाँ पर किसानों को चार गुना के हिसाब से मिलने वाला है। अगर दो गुना शहरी एरिया में निकाले, जैसे kharkhoda का शहरी दायरा है, उसमें निकालें तो वहाँ पर जैसे मान लीजिए आपका कलेक्टरेट नब्बे लाख रुपए, तो आपको एक करोड़ अस्सी लाख रुपए वहाँ पर मिल जाएँगे। इस प्रकार का यहाँ पर कलेक्टरेट फॉर्मूला काम कर, कर सकता है, जिसके लिए अगर सरकार चाहे तो उस स्कीम की बदलाय इस स्कीम को लॉन्च कर सकती है। लेकिन सरकार क्या सोच रही है कि पहले देख लेते हैं कितने लोग लैंड पूलिंग स्कीम के लिए आवेदन करेंगे, यानी कि कितने लोग बोलेंगे कि हम सरकार के साथ में लैंड पूलिंग स्कीम में साझेदार बन सकते हैं और आने वाले समय में एक प्लॉट ले लेंगे हम इस क्षेत्र में।
तो सरकार उसको देख रही है। अभी सरकार रजिस्ट्रेशन की डेट को भी कुछ टाइम के लिए बढ़ा सकती है, क्योंकि सरकार के पास विकल्पों की कोई कमी नहीं है। एक नहीं तो दूसरा विकल्प काम करेगा, दूसरा नहीं तो तीसरा काम करेगा, क्योंकि पहले देखें कि लैंड पुलिंग स्कीम में कितने किसान आवेदन कर रहे हैं, कितने लोग साझेदार बन रहे हैं। बाद में सरकार देखेगी कि कितनी ज़मीन के किसानों ने रजिस्ट्रेशन नहीं किया, उनको समझाने का प्रयास करेगी, शॉर्ट आउट करने का प्रयास करेगी मामले को, क्योंकि ये वो एरिया है जहां पर बड़ी संख्या में मारुति की लिथियम बैटरी प्लांट लगाने के लिए सरकार ने ज़मीन देनी है और मारुति जैसी बड़ी कंपनी को ज़मीन सरकार को अवश्य देनी पड़ेगी, क्योंकि इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट, हरियाणा में सबसे बड़े इन्वेस्टमेंट की जो कंपनियां हैं उनमें मारुति शुमार है। एक दो नहीं, मारुति की कई छोटी बड़ी इकाइयाँ हरियाणा में चली हुई हैं। रोहतक में भी मारुति की छोटी इकाई चली हुई है, गुड़गांव में भी चली हुई है, मानेसर में भी चली हुई है और साथ साथ कई जगह पर हरियाणा में भी एक से दो जो आईटीआई के अंदर मारुति के सिखाने वाले जो बच्चों को प्लांट जैसी सुविधाएं देते हैं, वे चीज़ें भी लगी हुई हैं। सबसे बड़ा एशिया का प्लांट भी kharkhoda में लगने वाला है। तो ये सब वो चीज़ें हैं जो किसानों को मारुति से जोड़ने का काम करेंगी। तो सरकार साफ तौर पर किसानों को नाराज नहीं करने वाली। 5800 एकड़ जमीन के लिए 11 गांव के ये जो किसान हैं, इन किसानों को सरकार खुश करने का भी काम कर सकती है, जिनमें गांव लडरावण, बरोणा, गांव की डोली, प्रहलादपुर, पाई, सोहटी, जसोर खेड़ी, कानूंदा, खेड़ी जसोर, कुलासी और निलोठी गांव का रकबा शामिल है। इन किसानों को भी खुशी है क्योंकि इनके में से कुछ गांव ऐसे जिनकी सारी ज़मीन जा रही है, लेकिन कुछ गांव ऐसे जिनकी काफ़ी ज़मीन फिर भी बच रही है। मारुति यहाँ तक आ जाएगी तो बैक डोर से इन गांवों के विकास को भी डायरेक्ट रूप से एंट्री मिलने का कार्य होगा। लेकिन सरकार किसानों को नाराज नहीं करना चाहती और लैंड पूलिंग स्कीम के लिए मारुति को भी नाराज नहीं करना चाहती, तो बीच का रास्ता निकालने के लिए सरकार काफ़ी जल्द प्रयास कर सकती है। और ये देखने का विषय होगा कि मारुति के विस्तार में ये गांव किस प्रकार अपना योगदान दे सकते हैं। जल्द ही कोई जो बड़ी अपडेट आएगी उसके साथ हम आप लोगों से मिलते हैं। अपडेट आप लोगों के समक्ष हम साझा करने का भी कार्य करते हैं। इसी के साथ अगले वीडियो तक आप लोगों से विदा लेते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना जरूर न भूलें, क्योंकि एक लंबे समय से आप हमें देख रहे हैं और सब्सक्राइब अब तक आपने हमारे चैनल को नहीं किया। वीडियो को लाइक करें, साथ में वीडियो को अपने यारे प्यारे दोस्तों के साथ साझा करने का कार्य जरूर करें। जो लैंड पुलिंग स्कीम 2022 को जानना चाहते हैं उनके लिए भी हम जल्द नई वीडियो लेकर आने वाले हैं। तो चैनल से जुड़े रहें और हमें इसी प्रकार सपोर्ट करते रहें।